नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से। मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और हमारी चर्चा का विषय, जैसा कि आपको याद होगा, हम चुंबकत्व यानी कि मूविंग चार्ज एंड मैग्नेटिज्म इसके बारे में पढ़ रहे थे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि कक्षा 12वीं की बोर्ड परीक्षाओं की तैयारी के लिए भौतिकी का जो विषय है उस पर मैं आप लोगों के साथ में खड़ा हुआ हूं। मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे। इसके अलावा सारे विषय जैसे कि रसायन, जीव विज्ञान, गणित और अंग्रेजी, इस पर यदि आप तैयारी करना चाहते हैं तो बोर्ड परीक्षाओं की तैयारी के लिए दोनों 10वीं और 12वीं दोनों की बोर्ड परीक्षाओं के लिए हमारे चैनल पर आपको मुफ्त में पूरे के पूरे Preparation के कंटेंट अवेलेबल हैं। यदि आप हमारे एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं तो वहाँ पर आपको एक नया सेक्शन मिलेगा जो है एग्ज़ाम सीरीज़ मिशन 2023। अगर आप वहाँ जाकर जो है हमारे एप्लीकेशन के थ्रू हमारी वीडियोस एक्सेस करते हैं तो वहाँ पर आपको एडिशनल सपोर्ट जैसे कि माइंड मैप, जैसे कि, अ, study material, one to one mentorship और करियर गाइडेंस, ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। तो आइए फिर जो है हम एक बार रिवाइज करते हैं कि हम लोगों ने इस चैप्टर से रिलेटेड कौन-कौन सी बातें अभी फ़िलहाल में की हुई हैं। हम देख रहे थे कि हम लोगों ने ऑर्स्टेड का प्रयोग देखा था, हम लोगों ने उसके अवलोकन के बाद में बायो-सेवर्ट के नियम के बारे में बात की थी, हम लोगों ने धारावाही लूप के केंद्र में जो है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालने के लिए व्यंजक निकाला था। इसके बाद में हम देख रहे हैं कि अनंत तार की लंबाई के लिए भी हम चुंबकीय क्षेत्र निकाल चुके हैं। ये सारी की सारी चीज़ें हमारे दिमाग में हैं। अब अगली बात क्या है, आइए देखते हैं। हम एम्पियर के परिपथीय नियम का की बात करेंगे। इस नियम के बारे में बात करने से पहले मैं आपको गाउस के प्रमेय के बारे में बता दूं। भैया गाउस का प्रमेय क्या है और इसका क्या महत्व है? तो गाउस का जो प्रमेय है, गाउस प्रमेय, इसमें जो है उन्होंने क्या कहा था कि किसी भी आवेश के आसपास यदि हम एक काल्पनिक क्षेत्र ले लेते हैं और वो बंद पृष्ठ के क्षेत्र में, तो फिर जो है हम क्या देखते हैं कि कुल मिला के जो चुंबकीय, सॉरी, कुल मिला के जो विद्युत फ्लक्स होता है उसका मान जो है अंदर रखे हुए आवेश Q बटा एप्सिलॉन not के बराबर होता है। ये जो हमारा तरीका था गाउस प्रमेय को उपयोग करके जो हम लोगों ने सीखा था, इसका उपयोग इस तरीके से होने लगा कि कुछ ऐसे जो है, स्थितियां थी जहां पर हम कूलम्ब के नियम का उपयोग नहीं कर पाते थे। हम लोगों ने गाउस के नियमों का उपयोग किया और उससे जो है हमारी गणनाएं बहुत ही आसान होने लगी। इसी क्रम में, इसी तरीके से जब हम चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के लिए अनंत लंबाई के तार के लिए या धारावाही लूप के लिए, इसके लिए जो है हम अपना पुराना जो तरीका उपयोग करते हैं उससे हमें चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालते बन तो जाता है, लेकिन ये हर स्थिति में हमारे लिए सुविधाजनक भी नहीं है और प्रैक्टिकल भी नहीं है।
तो ऐसी स्थिति में जब हम चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालने का प्रयास करते हैं तो अब हमारे पास में जो तरीका है उस तरीके का क्या नाम है, उस तरीके का नाम है एम्पियर का परिपथीय नियम। एम्पियर के प्रति परिपथीय नियम में क्या बातें निकलती हैं, आइए इसकी बात करते हैं। एक बंद लूप लेते हैं, क्या लेते हैं हम, सबसे पहले लेते हैं एक बंद लूप, ठीक है। और एक बंद लूप लेने के बाद में इस लूप के अंदर यानी कि इस वलय के अंदर जो है कुल मिला के जितना भी विद्युत धारा का अवयव होता है, मान लीजिए हम लोगों ने एक बंद ऐसे वलय या छल्ला ले लिया और इस छल्ले के अंदर से एक तार गुजर रहा है। इस गुजरते हुए तार के कारण जो है इसके, इसके जो है इस लंबाई के ऊपर चुंबकीय क्षेत्र की जो तीव्रता हमें नजर आएगी, वो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान हम लोगों ने क्या निकाला, ये देखिए close integral B dot D L, close integral B dot D L बराबर म्यू जीरो गुणा आई। ये बिल्कुल वैसा ही नजर आएगा जैसे कि हम लोगों ने यहाँ देखा था, close integral E dot D S बराबर क्यू क्यू बटा एप्सिलॉन not. तो बिल्कुल यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता नहीं बल्कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकाल रहे हैं, और यहाँ पर जो है ये एक क्षेत्रफल है जो कि बंद है, तो ये जो हम समाकलन कर रहे हैं ये बंद समाकलन कहलाता है और इसका मान क्यू बटा एप्सिलॉन not होता है। इसी प्रकार से यदि धारा प्रवाहित हो रही है तो एक बंद लूप के अंदर जो है कुल मिला के प्रवाहित धारा के लिए हम ये चिन्ह उपयोग करते हैं, बी डॉट डी एल बराबर mu zero mu naught by mu naught गुणा आई। अब आइए इससे जो है हम लोग चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकाल के देख लेते हैं भाई। तो यहाँ पर जो है यदि हम लोगों ने एक बिंदु ले लिया, बिंदु P, और यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालना है तो आप क्या देखेंगे कि यहाँ जो है बिंदु की दूरी जो है वो कितनी है, R है। अब यहाँ पर ये जो वलय या ये छल्ला जो हम लोगों ने लिया हुआ है, एक काल्पनिक छल्ला, इस काल्पनिक छल्ले की कुल लंबाई निकालने के लिए हम क्या करेंगे भाई, बी डॉट डी एल, और यहाँ पर क्योंकि बी एक क्या है, बी एक नियतांक है, इसलिए जो है हम यहाँ बी को बाहर रखेंगे और close integral of D L, और ये किसके बराबर हो जाएगा, म्यू नॉट गुणा आई के बराबर हो जाएगा। अब देखिए हमको चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है, तो ये बताइए कि कुल लंबाई कितनी होगी भाई। एक छोटे से हिस्से का अगर हम लंबाई निकालते हैं, एक छोटे से हिस्से की लंबाई निकालते हैं, तो इस छोटे से हिस्से की लंबाई अगर dl है तो पूरे के पूरे इस छल्ले यानी कि इस रिंग की लंबाई क्या होगी, वृत्त की परिधि, और वो कितना होता है, टू पाई आर. तो इस तरीके से यहाँ पर हमको मिलेगा बी बी गुणा two pi R, two pi R और ये हो जाएगा म्यू नॉट गुणा आई के बराबर। या हम बोल सकते हैं कि बी बराबर हो जाएगा म्यू नॉट बटा टू पाई और यहाँ हो जाएगा आई बटा आर. अच्छा, अगर हम जो है इसको और अच्छे तरीके से देखना चाहें तो हम बोल सकते हैं बी बराबर म्यू नॉट बटा फोर पाई, हम लोगों ने नीचे दो का गुणा किया तो ऊपर भी दो गुणा गुणा करेंगे और यहाँ हो जाएगा टू पाई बटा आर. आप यहाँ देख सकते हैं कि पिछली बार जब हम लोगों ने यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालने का प्रयास किया था तो वो कितना डिफिकल्ट, कितना कठिन तरीका था। इस बार जो है हम लोगों ने बहुत ही आसानी से यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकाल ली है। आगे देखेंगे कि अब यहाँ पर धारावाही परिनालिका है। परिनालिका क्या होता है, इसको आ, <coughs> इसको english में क्या बोलते हैं भाई, इसको बोलते हैं, चलिए छोड़िए। तो अब जो है यहाँ पर जो है हम यहाँ पर कुल मिला के चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालने के लिए क्या करेंगे भाई, यहाँ से बैटरी का धनात्मक और ऋणात्मक हिस्सा जो है कनेक्टेड है तो धारा इस प्रकार से प्रवाहित होगी। मान लेते हैं कि आई धारा प्रवाहित हो रही है और यहाँ पर कुल मिला के नौ चक्कर हैं, इसको बोलते हैं सोलेनॉइड। और सोलेनॉइड में जो है कुल मिला के एन चक्कर यदि हैं तो हमारे पास में कुल प्रवाहित धारा भी एन आई हो जाएगी। और यदि हम जो है आ, इसको एक बंद लूप मानते हैं A B C D A, ये एक बंद लूप है, तो A B C D A से बंद लूप से कुल मिला के प्रवाहित धारा का मान कितना होगा, तो भैया ये हो जाएगा B dot <coughs> close integral of D L बराबर एन आई गुणा म्यू नॉट, और इस तरीके से जो है हमको म्यू नॉट एन आई ये कुल मिला के चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता मिल जाएगी। ठीक है, तो अब हमको ये समझना है कि यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या बाहर भी दिखाई देगी और अंदर भी दिखाई देगी। इसका उत्तर है नहीं। ये कैसे निकालेंगे? <coughs> इसकी गणना के लिए जो है आप क्या करेंगे कि ये जो पूरा स्टेटमेंट हम लोगों ने लिखा है इसको जो है हम लोग लिख लेंगे बी वन गुणा close integral of A D और plus B two integral of अब जो है ए डी के बाद में D C plus B three और यहाँ इंटीग्रल ऑफ डी सी के बाद में सी बी और plus integral of बी थ्री और ये हो जाएगा बी फोर और इंटीग्रल ऑफ बी ए। अब जो है जब हम इन सब को जोड़ेंगे तो हमको एन आई गुणा म्यू नॉट ये दिखाई देगा, ठीक है। अब आप समझने का प्रयास कीजिए कि यहाँ पर जो है हम क्या देख रहे हैं कि ये जो ए डी है असल में केवल इस एरिया से गुजरने वाले जो है चुंबकीय, सॉरी कुल मिला के केवल ए डी से गुजरने वाली धारा का मान क्या है, ये तो बाहर है तो ये तो शून्य हो जाएगा। धारा कुल मिला के केवल बी सी से गुजर रही है और डी सी और ए बी इसके लंबवत हैं, इसलिए ए डी में, ए बी में और डी सी में इन तीनों के लिए चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता हो जाएगी शून्य। और हमको जो है यहाँ पर क्या मिलेगा, हमको यहाँ पर मिलेगा, मान लेते हैं बी सी की जो पूरी लंबाई है ये लंबाई हम ले लेते हैं एल, तो यहाँ पर हमको चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या मिलेगी, तो यहाँ पर हो जाएगा बी गुणा, यहाँ पर लंबाई कितना है तो integration of integration of B C यानी कि सी बी और ये एल के बराबर है, तो बी गुणा एल बराबर म्यू नॉट एन आई ये हो जाएगा। या अब हम प्रति एकांक लंबाई के लिए अगर निकालना चाहें तो बी हो जाएगा म्यू नॉट एन आई बटा एल। यदि हम लंबाई एल को एक मान लें तो हमको चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता यहाँ मिल जाती है। और एक सोलेनॉइड के लिए यानी कि एक परिनालिका के लिए चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालने का हमारा ये तरीका बहुत ही ज़्यादा आसान था। आइए आगे बढ़ेंगे और अब हम बात करेंगे चुंबकीय बल के बारे में। तो चुंबकीय बल होता क्या है और इसका जो है हमारे जीवन में क्या असर पड़ता है। देखिए क्या हो रहा है कि मान लेते हैं हमारे पास में एक चुंबकीय क्षेत्र है और इस चुंबकीय क्षेत्र से हम लोगों ने एक तार को गुजार दिया और इस तार से जो है क्या है कि इससे जो है विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, ठीक है। अब आप ध्यान देंगे कि विद्युत धारा प्रवाहित होने से क्या होगा। भाई हमको तो पता है कि विद्युत धारा प्रवाहित होने से चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होने लगता है। एक चुंबकीय क्षेत्र आपको बाहर से अंदर जाता हुआ दिखाई दे रहा है और एक आपको विद्युत धारा प्रवाहित होती हुई दिखाई दे रही है आई। अब क्या होगा कि इस विद्युत धारा प्रवाहित करने वाले चालक से जो है चुंबकीय क्षेत्र निकलेगा और उसकी जो है उसकी जो है उसके ऊपर इस चुंबकीय क्षेत्र के कारण बल लगेगा। इस बल की गणना करने के लिए हमको सबसे पहले बाएं हाथ के नियम के बारे में पता होना चाहिए। अब ये बाएं हाथ का नियम कहता है कि यदि हम अपना बायां हाथ इस प्रकार से रखें कि चुंबकीय क्षेत्र हमारी तर्जनी यानी कि इंडेक्स फिंगर की ओर, उसके बाद में हमारी जो मिडिल फिंगर यानी कि जो मध्य माध्यमा है वह विद्युत धारा की ओर हो तो लगने वाला बल अंगूठे द्वारा प्रदर्शित होगा। तो इस प्रकार से जब हम इसको इस तरीके से रखते हैं कि चुंबकीय क्षेत्र अंदर की ओर जा रहा है और विद्युत धारा इधर आ रही है, तो ऐसी स्थिति में हमको विद्युत बल का जो अनुभव होगा वो ऊपर की ओर होगा।
आपको ये बात समझ में आ गई होगी। हम अगले वीडियो में इस, क्योंकि हम लोगों ने अभी सिर्फ दिशा निकालना सीखा है, तो हम इस गुणधर्म का उपयोग करके आगे और क्या-क्या गणनाएं कर सकते हैं ये हम देखेंगे अगले वीडियो में। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। यदि आप लोगों ने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको चैनल सब्सक्राइब करना चाहिए, आपको सारे विषय के अपडेट्स मिलेंगे और एडिशनल, अम, स्टडी मटेरियल के लिए आपको हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करना चाहिए जो कि आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।